यूपी पावर कॉरपोरेशन के डीजी एसएन साबत ने बिजली चोरी को लेकर Jantantra tv से खास बातचीत की। एसएन साबत ने बिजली चोरी को लेकर कहा कि बिजली चोरी करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा और बिजली चोरी को रोकने के लिए अभियान भी चलाया जा रहा है। और क्या कुछ कहा, सुनिए।
डीजी सतर्कता पावर कॉरपोरेशन S N Sabat जी हमारे साथ बात करने के लिए हैं। लगातार बिजली चोरी की शिकायतें मिल रही हैं, इसको लेकर लगातार अभियान चलाया जा रहा है। किस तरह का अभियान है, इस, इस विषय पर सीधे उनसे बात करेंगे। सर, एक अभियान जो है बिजली चोरी को लेकर चलाया जा रहा है, वो किस तरह का अभियान है, उसमें कहाँ कहाँ पर छापेमारी की जा रही है?
पूरे प्रदेश में सभी पचहत्तर जिले में हमारे विभाग द्वारा विद्युत कॉरपोरेशन के सभी अधिकारियों के साथ टीम अप करके शासन के निर्देशानुसार ये हमारा अभियान चल रहा है कि जो बिजली चोरी करता है उनके खिलाफ कार्रवाई करने के बारे में, जो योजनाबद्ध रूप से चोरी करते हैं उसके बारे में हम लोग पहले से आसूचना संग्रह करते हैं और उस पर हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो हाई लॉस एरियाज है जहाँ पे ट्रांसमिशन लॉस बहुत ज़्यादा पाया जाता है, उस एरिया को फोकस करके हम लोग ये कार्रवाई कराए हैं।
इसी से जुड़ा हुआ है कि ऐसे में क्या एक संदेश भी देना चाहिए, ऐसे लोग जो चोरी करते हैं उनको एक बड़ा संदेश भी जाना चाहिए, अगर चोरी करेंगे तो आपके ऊपर इस तरह की कार्रवाई की जाएगी।
निश्चित रूप से मैं सभी से अपील करूंगा और लोगों को कि अधिकांश लोग तो समय से अपना बिल भी पेमेंट करते हैं और चाहते हैं कि नियम के अनुसार सभी कार्य करें, लेकिन उसके बावजूद वो देख रहे होंगे कि उनके इर्द गिर्द में कुछ ऐसे लोग हैं जो चोरी करते हैं जिसमें पूरी व्यवस्था को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचता है और पूरे उसमें बहुत बड़ा लॉस भी होता है, जिससे फिर रिस्टोर करने में समय लग जाता है। तो इसी को कम करने के लिए वो भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और वो आगे आएँ और जो चोरी कर रहे हैं उनके बारे में जो हेल्पलाइन नंबर विद्युत कॉरपोरेशन का है उसमें भी नोट कराएं या टेलीफोन के माध्यम से हमारे कार्यालय को भी नोट कराएं।
सर, इसमें जो घर से जुड़े हुए लोग हैं वो तो चोरी करते हैं, लेकिन जो बड़े माफी बड़े, बड़े जो मछली वाले हैं या कहें कि जो कमर्शियल लोग हैं वो भी इस तरह के लोग इस जुड़े होते हैं। ऐसे में क्या इन जो बड़े मछली वाले लोग हैं या ऐसे जो बड़े लोग हैं जो कमर्शियल यूज में चोरी करते हैं, उनके लिए कोई विशेष अभियान चलाया जा रहा है?
जो पहले भी मैंने आपको सबसे पहले बताया कि जो योजनाबद्ध तरीके से चोरी करते हैं या किसी के साथ मिली भगत से अगर चोरी होती है तो हमारा विजिलेंस विभाग भी इसमें बहुत एक्टिव है और उसका भी हम लोग खबर पहले से लेते रहते हैं। और आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि माह अप्रैल में पाँच सौ चौंतीस ऐसे केसेस है जो बड़ी चोरी पकड़ी गई है और ये अभियान भी हमारा चल रहा है।
एक आखिरी सवाल, ये कब तक अभियान चलेगा और कब इसकी समय सीमा है?
अभी ये गर्मी के समय हमारा ये लगातार जारी रहेगा, क्योंकि ये तीन महीना आप जानते हैं कि ये बहुत प्रेशर का समय है, पब्लिक के लिए भी बहुत परेशानी होती है, डिमांड सप्लाई में गैप बहुत ज़्यादा रहता है, तो इसीलिए इसको विशेष तौर पे किया जाता है।
तो ये थे S N Sabat सर। साफ तौर से इनका कहना है जो बिजली चोरी करने वाले लोग हैं वो अब सावधान हो जाएं, क्योंकि सतर्कता विभाग अब लगातार हर जिले पर पैनी नजर रखने के साथ साथ कड़ी कार्रवाई करता हुआ नजर आ रहा है। कैमरा मितेश गुप्ता के साथ मैं ओम पांडे, Jantantra tv, Lucknow.
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।